Welcome है FARMING SIMULATOR की एक और नई वीडियो में। और मैंने हेलमेट इसलिए लगा रखा है कि ये घोड़ा जो है काफ़ी ज़्यादा ट्रेन हो चुका है और अब ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ भी दौड़ने लग गया है। वैसे तो HORSE राइडिंग के लिए हेलमेट अलग वाला आता है, बट मैंने ये दूसरे वाला हेलमेट लगा लिया, मतलब ये बाइक राइडिंग वाला हेलमेट है, माउंटेन बाइकिंग वाला, तो इससे थोड़ी ज़्यादा सेफ्टी रहेगी और ये मेरे को देखने में सही लगा था इसलिए मैंने लगा लिया। इस वाले घोड़े की काफ़ी ट्रेनिंग हो चुकी है और बाकी दूसरे घोड़ों की भी काफ़ी अच्छी खासी ट्रेनिंग मैंने करा दी है। और वैसे ये घोड़े मुझे सेल नहीं करने हैं तो रखने ही है। और लास्ट वीडियो में मैंने जो पटैटो लगाए थे वो HARVEST होने के लिए बिल्कुल रेडी है और ये सामने वाले KHET में पटैटो लगे हुए हैं और एक जो रेलवे लाइन के दूसरा वाला KHET है उसमें ये पटैटो लगे हुए हैं। तो दोनों खेतों के पटैटो बिल्कुल रेडी हैं। और अभी क्या है, अभी बस इस घोड़े को छोड़ना है मुझे वहाँ पे। और वैसे इस घोड़े को मैं यहीं पे छोड़ सकता हूँ, अपने तो KHET है ही अब। और एक काम करते हैं, सामने की तरफ चलते हैं, वहाँ से मैं HARVESTER परचेज करता हूँ। HARVESTER इस वाले KHET में लगा देते हैं। बाकी अपनी जो है प्रोडक्शन के काफ़ी सारी चीज़ें चल रही हैं, मतलब शुगर मिल भी चल रही है और वो मैंने बायोगैस प्लांट भी लगा दिया है, तो उससे काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट आ रहा है। और अब बैलेंस इतना हो चुका है कि मैं एक दो KHET और परचेज कर सकता हूँ। बाकी देखेंगे यहीं पर कहीं पर एक KHET परचेज कर लूँगा। बाकी इस घोड़े को फिलहाल यहाँ छोड़ देते हैं क्योंकि ये अब अपनी जगह है, ये यहाँ पे खड़ा रहेगा। मैं सामने शॉप पे आ गया हूँ, इधर से मैं HARVESTER ले लूँ। और HARVESTER वो वाले लीज पे लेने हैं, मतलब रेंट पे लेने हैं और उसके बाद यूज़ करके वापस कर दें। तो जैसे मैंने दो TRACTOR लिए थे पहले और पटैटो के SEEDER लिए थे, वही मैंने वापस कर दिए थे तभी के तभी। और अभी पटैटो के लिए देखना है, कोई सा भी जो मेरे को सस्ता TRACTOR मिलेगा वो मैं ले लूँगा। और पटैटो के लिए यहाँ मेरे को देखना है, तो पटैटो के लिए ये वाला HARVESTER है, इसको 200 HORSE POWER का TRACTOR चाहिए, तो कोई सा भी 200 HORSE POWER का TRACTOR ले लेते हैं। और ये एक ही ले लेते हैं, एक से ही काम चल जाएगा, एक से जो है दोनों खेतों में HARVEST कर लेंगे। इस HARVESTER की कैपेसिटी 10 मीटर क्यूब की है, तो पहले तो मैं इसे लीज पे लूँ और उसके बाद मुझे एक ट्रेलर और लीज पे लेना पड़ेगा। तो अभी तो मैंने इसको लीज पे ले लिया है और अब मुझे एक TRACTOR चाहिए। पहले TRACTOR ले लेते हैं। TRACTOR ये वाला दिख रहा है, ये कितने HORSE POWER का है, 205 से 295, तो बेसिक इंजन के साथ ही ले लेते हैं, इतना तो कुछ इसमें है नहीं। और वैसे मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं TRACTOR एक परचेज कर ही लेता हूँ क्योंकि बैलेंस तो मेरे पास अभी साढ़े नौ लाख यूरो से भी ज़्यादा है। एक मीडियम साइज़ का TRACTOR परचेज ही कर लेते हैं, तो रख ही लेंगे, क्या इसको TRACTOR लेना और फिर वापस करना। यहाँ पे मीडियम साइज में मेरे को TRACTOR जो सही लग रहा है, जेसीबी वाला TRACTOR, जेसीबी फास्ट ट्रैक, ये कितने का कॉस्ट करेगा? ये दो लाख सोलह हज़ार का है और इसकी POWER है two thirty five horse power. और इसमें इंजन का अलग से ऑप्शन है नहीं, तो फ्रंट लोडर की ऑप्शन है, फ्रंट लोडर में अटैच कर लेते हैं। और क्योंकि इस पर मैं फ्रंट लोडर में कुछ आगे अटैचमेंट लगानी है तो वो मैं लगा सकता हूँ। व्हील ब्रांड तो ठीक है, व्हील ब्रांड में क्या ऑप्शन आती है, मिशलिन वगैरह के आ रहे हैं, ठीक है, कोई से भी चल जाएंगे, इसमें इतना इशू नहीं है। डबल वाला ये वाइट टायर्स है और ये single narrow twin tyres, twin tyres हाँ ट्विन टायर्स ले सकते हैं, ट्विन टायर से ग्रिप अच्छी रहती है, बट ट्विन टायर से जो है टर्निंग रेडियस कम हो जाता है। मैंने देखा है ट्विन टायर से मुड़ने में जो है काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। सिंगल टायर नैरो तो नहीं लेते, वाइड में ले लेते हैं, वाइड में ठीक रहेगा। और इसको बाय कर लेते हैं। ये है दो लाख बीस हज़ार यूरो का।
ये बाई हो गया और HARVESTER मैंने लीज पे लिया है तो ये तो अपने पास रखना है, HARVESTER वापस करना है। और इसके अलावा एक ट्रेलर लेना है मुझे जिसमें मैं पटैटो वगैरह लोड करके ले आ सकूँ, क्योंकि पिछली बार जो ट्रेलर था वो तो मैंने वापस कर दिया था। ये ट्रेलर ये वाला है, इसमें से कौन से वाला ट्रेलर है वो देखना पड़ेगा, इसमें पटैटो आ सकते हैं। तो इसमें तो पटैटो नहीं आ सकते, इस वाले में है पटैटो की ऑप्शन, तो इस वाले में पटैटो आ सकते हैं। तो सही है, इसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, उसकी कैपेसिटी है 45 मीटर क्यूब, तो इसकी कैपेसिटी अच्छी खासी है। इसको भी बाय कर लेते हैं क्योंकि अब लीज पे सामान नहीं लेना, अब लीज पे सिर्फ वही सामान लेना है जो टेम्प्रेरी यूज़ का है। जैसे HARVESTER पटैटो का था, पटैटो मुझे अभी इस सीजन में लगाना है तो मैंने अभी लीज पे लेके हैंड टू हैंड वापस कर दूंगा। तो तीन सामान ले लिए। ये डोगी यहाँ पे कैसे आ गया? वहां से डोगी यहाँ शॉप तक आ गया है। पहली बार ये डोगी यहाँ शॉप पे आया है। चलो कोई नहीं, साथ साथ चला जाएगा अभी। तो अभी अपना HORSE भी यहीं पे खड़ा हुआ है, इसके साथ इसको ले जाऊंगा। और ये ट्रेलर है बड़े वाला, तो अभी ट्रेलर को तो बाद में लेके जाऊंगा, पहले इस HARVESTER को इस वाले KHET में लगाया था HARVEST करने के लिए। TRACTOR ये अपना है जेसीबी वाला TRACTOR, और जेसीबी वाला TRACTOR को निकालते हैं यहाँ से। और ये है जेसीबी फास्ट ट्रैक 4220। और उधर कहाँ भाग के जा रहा है? पहले अपना डॉगी यहाँ तक नहीं आता था, अब मैंने शायद ये वाला KHET परचेज कर लिया है जिसमें अभी HORSE खड़ा हुआ है, उसकी वजह से शायद ये डॉगी यहाँ तक आ गया, क्योंकि वहाँ तक तो अपनी बाउंड्री है और भाग के वो भी वहाँ गया जहाँ बोर्ड लगा हुआ है। अभी उसको ले चलूँगा, जब HORSE को ले चलूँगा तो इसको भी साथ साथ ले जाऊँगा। और ये कितना बड़ा है? ये तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा लग रहा है वैसे मेरे को। जो ये HARVESTER है इधर यहाँ से इधर से लगाता हूँ, हाँ यहाँ पे ठीक है। तो आ गया वर्कर, और ज़रा इसको जो है अनफोल्ड होने दो। अनफोल्ड होके क्या है, सामने इसकी जगह बन गई है जहाँ पे पटैटो आएंगे। एक बार देखते हैं पटैटो HARVEST कैसे हो रहे हैं। तो पटैटो को ज़मीन से निकाल रहा है और सामने जो लोडिंग एरिया है उसमें वहाँ पे डाल रहा है कन्वेयर बेल्ट के थ्रू। और अभी तो 18-19% ही हुआ है। अब इसके बाद जब ये फुल हो जाएगा तो मैं इसे TROLLEY में अनलोड कर लूँगा और उस TROLLEY के बाद उस पटैटो को देख लेंगे कि रखना है या सेल करके आना है। फिलहाल यहाँ पे इसको करने देते हैं काम, और इसके बाद जब ये वाला KHET कंप्लीट हो जाएगा इसको मैं भेज दूंगा दूसरे वाले KHET में। तो एक ही HARVESTER काफ़ी है, क्योंकि HARVESTER का भी रेंट ही देना पड़ रहा है और थोड़ा सा राइट साइड से रह गया, उसको जो है बाद में कवर कर लेंगे। वैसे तो ये कवर खुद कर लेगा, अभी जा तो रहा है इधर की साइड। चलो ये काम कर रहा है, इसको काम करने देते हैं। और मैं अभी जो है अपने HORSE को BARN के अंदर छोड़ के आता हूँ और वहाँ से डोगी को भी देखता हूँ, डोगी किधर की साइड भाग गया। वैसे HORSE के आसपास ही घूम रहा होगा, क्योंकि मैंने कहा था कि अपना डोगी जो है बड़ा ध्यान रखता है कि HORSE वगैरह कहाँ पे है और COWS वगैरह कहाँ पे है, उनके आसपास ही घूमता रहता है। और अभी सामने की तरफ तो गया था इधर, और वैसे हो सकता है वो जो है FARM पे वापस भी भाग गया हो। एक बार देख के आता हूँ इसे, सामने मेरे को लग रहा है कि वहाँ पे है। इधर कहीं आया था दौड़ के, कहाँ है? इधर तो यहाँ पे तो नहीं है, इधर भी नहीं है। तो वो FARM पे पहुँच गया वापस, मेरे को लग रहा है FARM पे चला गया वो। ठीक है, मैं अब इस घोड़े को HORSE BARN में छोड़ देता हूँ।
बाकी ये HARVESTER यहाँ पे सही काम कर रहा है, इसको भी देख लिया और डोगी इधर है भी नहीं, मैंने एक बार इधर भी चेक कर लिया कि कहीं डोगी यहाँ पे ना आ गया हो। तो अब सीधे चलते हैं एक बार इस HORSE को छोड़ता हूँ HORSE BARN के अंदर और उसके बाद एक गाड़ी ले लेते हैं, क्योंकि गाड़ी जो लास्ट टाइम परचेज़ की थी ऑडी परचेज़ की थी लास्ट टाइम और बी परचेज़ की थी, तो कोई सी एक गाड़ी उसमें से ले लेंगे और एक बार चलते हैं आसपास देख के आते हैं। आसपास मेरे को एक बेकरी भी दिखी थी पहले और एक डेयरी भी थी, तो उन्हें भी देख लेते हैं, उन्हें भी परचेज़ कर लेते हैं। आगे फिर एक KHET भी देख लेते हैं आसपास के कोई KHET मिल जाए सही सा, उसको भी परचेज़ कर लेते हैं, क्योंकि अब थोड़ा सा ज़्यादा FARMING करनी है तो थोड़े से KHET EXTRA चाहिए। और COW का जो स्लरी है वही मैंने वहाँ पे पहुँचा दिया बायोगैस प्लांट में। उसके बाद मैंने एक बार और भर के उसको ले गया था और जो उसमें स्लरी बनाने का वो पूरा फुल हो रखा है। ठीक है, HORSE को यहाँ छोड़ते हैं और अब यहाँ से एक गाड़ी ले लेता हूँ। एक काम करता हूँ, दोनों गाड़ी को नहीं लेता, मेरे को नई गाड़ी तो लेनी है क्योंकि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं नेक्स्ट एपिसोड में रेंज रोवर लूँगा और जिसके लिए मैंने कमेंट में पूछा भी था, उसके लिए मैंने पूछा था कि मैं रेंज रोवर इवोक लूँ या फिर मैं रेंज रोवर वॉग लूँ। तो ज़्यादातर जो कमेंट आई वो इवोक के लिए आई है, तो रेंज रोवर इवोक परचेस कर लेते हैं और उसी को लेकर चल लेंगे वहाँ पे विजिट करने के लिए जो KHET वगैरह देखने हैं। तो एक गाड़ी फटाफट से परचेस करता हूँ मैं। तो ये रेंज रोवर इवोक और ये 57,250 यूरो की है और रेंज रोवर वॉग ये रही, ये 70,000 यूरो की है। वैसे तो दोनों ही ठीक लग रही है और दोनों के लिए कमेंट भी अच्छी खासी आई थी, तो मैं दोनों गाड़ी ही परचेज़ करूँगा। बट अभी क्या है, अभी फ़िलहाल रेंज रोवर इवोक परचेज़ कर लेते हैं क्योंकि अभी मुझे और TRACTOR भी परचेज़ करने हैं, काफ़ी सारा सामान भी परचेज़ करना है, तो दोनों गाड़ी एक साथ परचेज़ नहीं कर सकता। तो इसलिए पहले इवोक परचेज़ कर रहे हैं और इसका कलर ये वाला रहने दें या फिर इसमें वाइट कलर करके देखते हैं। वाइट काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है इसका वाइट, उसके जो है अलॉय है ब्लैक करा लेते हैं। हाँ वाइट ही ठीक लग रहा है। और ये इसके अलॉय जो है ब्लैक ग्लोस में, ग्लोस में तो ठीक लग रहे हैं बट थोड़ा मैट होगा तो ज़्यादा बेटर लगेंगे। मैट वाला कलर, ये भी ग्लोस टू है, एक और ग्लोस है और ये वाला मैट है, तो मैट में सही लग रहा है, थोड़ा मैट में फिनिशिंग सही आ रही है। ये इंटीरियर का चेंज हो सकता है कलर, तो इंटीरियर ये वाला तो वैसे ठीक लग रहा है बट ये इसमें नहीं, ये भी नहीं, डार्क में लेते हैं। हाँ ये वाला ठीक है। अच्छा ये ड्यूअल टोन इंटीरियर है, दो कलर चूज़ कर सकता हूँ। एक कलर तो मैंने ये वाला चूज़ किया है और एक कलर जो सेंटर में है सीट्स के वो चेंज कर सकता हूँ, तो उसको रखते हैं, ये वाला ही रख लेते हैं, यही ठीक है। उसके अलावा व्हील सेटअप है, व्हील सेटअप में क्या है, व्हील सेटअप में चेंज हो सकता है। व्हील में क्या चेंज हुआ है, व्हील में ये स्टैंडर्ड सेकंड वाला, ओके तो ये पूरे ये, वैसे ये वाले भी लोहे अच्छे लग रहे हैं। और कौन कौन से अलॉय हैं, और ये वाले हैं, ये भी काफ़ी सही हैं, थोड़े बड़े भी लग रहे हैं। ये वाले ठीक लग रहे हैं पर ये वाले ब्लैक में ठीक नहीं लगेंगे। इसका कलर मेरे को करना पड़ेगा वाइट। हाँ वैसे नहीं नहीं नहीं, थोड़े ज़्यादा हो गए, थोड़े दूसरे रिम देख लेते हैं। ये वाले ठीक लग रहे हैं, इनका कलर भी ठीक है और वैसे भी ठीक है और थोड़े वाइट भी है। बस अब इसको फाइनल कर लेते हैं। और कोई EXTRA तो नहीं लगा इसका कस्टमाइजेशन का, अभी तो उतना ही दिखा रहा है मेरे को fifty seven thousand two hundred fifty euro. ठीक है, इसको ये बाय कर लिया। अब बस इसको लेके चलते हैं और देख के आते हैं आसपास कौन कौन से KHET हैं।
और ये यहाँ पे आ गया। अब एक डोगी मेरे पीछे पीछे घूम रहा है क्या? वैसे अपने FARM पे तो आ गया। क्या हुआ, इसको खाना नहीं डाला क्या मैंने? चल एक काम कर, आप पीछे तो खाना डालता हूँ। डाल दिया खाना, अब तो कहाँ आ रहा है दौड़ के वहाँ से। तो खाने के चक्कर में पीछे पीछे घूम रहा था। चलो मैं एक बार शॉप से जाके गाड़ी उठा लेता हूँ। तो ये आ चुकी है अपनी गाड़ी और देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है, कॉम्पैक्ट भी है और बढ़िया भी है। बाकी इसमें मैं एक कस्टमाइजेशन करानी भूल गया, इसमें मैंने ट्रेलर हिच नहीं लगवाई, इसमें ट्रेलर हिच की ऑप्शन थी शायद। एक मिनट वापस लेके चलता हूँ यहाँ पे, अभी कस्टमाइज होने का ऑप्शन तो आ रहा होगा इसका। यहाँ पार्क कर लेते हैं इधर की साइड और देखते हैं यहाँ पे ऑप्शन तो होगी अभी, बाद में भी तो मैं ऐड ऑन करवा सकता हूँ। तो ये कस्टमाइजेशन की ऑप्शन आ तो रही है, विदाउट ट्रेलर हिच था तो इसमें ट्रेलर हिच लगवा देते हैं, ये रही ट्रेलर हिच, और अब इसे थोड़ा खींचने में आसानी रहेगी। बस इतना ही करना है, इसके कोई EXTRA चार्ज नहीं है, FREE में लग रही है ट्रेलर हिच। हाँ, चलो ठीक है, दे दी FREE में तो क्या हुआ, कोई चार्ज नहीं है, ज़ीरो यूरो लिया मेरे से। हाँ अब ठीक है, अब ट्रेलर हिच आ गई ना, अब सही है। चलो अब इसको लेके चलते हैं और इसके इंटीरियर भी देख लेते हैं। इसके इंटीरियर तो पहली रेंज रोवर के जैसे ही है, बस पहली रेंज रोवर में जो है दो टच स्क्रीन थी, मतलब जो कंट्रोल थे वो भी टच स्क्रीन वाले थे, और इसमें जो है नॉर्मल नॉब्स हैं नीचे, और इसके इंडिकेटर वगैरह सब सही से काम कर रहे हैं, पार्किंग लाइट्स भी काम कर रही हैं, और ये लाइट भी सारी काम कर रही है। ठीक है, ये तो ठीक है, इसमें कितना ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इसमें एक फीचर और भी है, वो मैं देखता हूँ, इसमें भी हाइट एडजस्ट हो जाती है। हाँ ये हो गई इसकी भी हाइट एडजस्ट। उसके टायर थोड़े बाहर की साइड आ जाते हैं। हाँ इसके टायर भी बाहर की साइड आ जाते हैं, तो इसमें भी टायर वाला फीचर है। ये अभी थोड़े अंदर की तरफ है और ये बाहर की तरफ है, इतना ठीक है। अब लग रही है सही, थोड़ी सी हाइट भी इंक्रीज हो गई ना। और इसको HARVESTER क्या हुआ, ये क्यों रुक गया यहाँ पे? ये फुल हो गया क्या? एक मिनट, क्या हुआ है? हाँ ये HARVESTER फुल हो गया है, दस हज़ार लीटर कैपेसिटी है इसकी। इस गाड़ी को यहाँ पार्क कर दिया है और सामने वो खड़ी हुई TROLLEY वहाँ पे जो भी परचेज की थी। अब एक तरीका है जो वहाँ पे TRACTOR लगा हुआ है HARVESTER में, उसको निकाल के इस TROLLEY में अटैच कर लूँ, उससे बार बार इशू ही रहेगा क्योंकि TRACTOR अभी एक और चाहिए होगा। एक TRACTOR और परचेज कर ही लेते हैं, बैलेंस है अभी अच्छा खासा। और ये भी मीडियम साइज़ के TRACTOR लेने वाले हैं और मीडियम साइज़ में कोई पावरफुल सा TRACTOR ले लेते हैं क्योंकि सब सेम कॉस्ट कर रहे हैं, मतलब दो लाख यूरो से ज़्यादा ही आ रहे हैं और थोड़ा बहुत ही फ़र्क है, दो बीस का है, दो सत्ताईस का है, दो तैंतीस का है, दो छत्तीस। और POWER का कितना फ़र्क है, ये टू एट्टी सेवन है, ये टू एट्टी, POWER भी ऑलमोस्ट सेम ही है सबकी। तो मेरे को एक चीज़ और थी, मेरे को एक स्मॉल वाला TRACTOR लेना था, ये आइशर वाला, और ये तो बहुत ही ज़्यादा सस्ता है, ये तो मतलब सिर्फ चौबीस हज़ार पाँच सौ यूरो का है, बट इसकी POWER काफ़ी कम है। ये उस वाले TROLLEY को शायद खींच पाए बट नहीं खींच पाएगा जहाँ तक मेरे को लग रहा है, क्योंकि बहुत अंडर पावर्ड है ये। इसको मेरे को परचेज़ करना है ही क्योंकि ये मेरे को चाहिए छोटे मोटे काम के लिए FARM पे, और थोड़ा सा देखने में भी अच्छा है ये। इसको बाय कर लेते हैं। इस पर अभी थोड़ा सा काम चला के देख लेते हैं ट्रेलर का, थोड़ा सा चल जाए बस, ट्रेलर खाली हो जाए, वहाँ तक पहुँच जाए HARVESTER तक। कहाँ है TRACTOR ये वाला आइसर का TRACTOR? ये तो बहुत छोटा लग रहा है ट्रेलर के सामने, ट्रेलर के सामने तो कुछ भी लग ही नहीं रहा है ये, बट देखते हैं अटैच तो हो ही जाएगा।
वो क्या सही आवाज़ है इसकी आईसर की? ओ, ये है बिल्कुल असली TRACTOR वाली आवाज़। और ये तो ऐसे भी नहीं चल पा रहा बिना कुछ अटैच किए। रुको रुको रुको। तो इसमें तो TROLLEY अटैच ही नहीं हो रही, खींचने की तो बहुत दूर की बात है, अटैच ही नहीं हो रही। अब दूसरा TRACTOR और लेना पड़ेगा। ये तो मुझे लेना ही था, इसका कोई ऐसा इशू नहीं है कि मैंने EXTRA परचेज़ किया है। तो इस वाले TRACTOR के लिए मैंने पहले कहा था कि मैं TRACTOR परचेज़ करूँगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सस्ता TRACTOR है। इसके अलावा और कौन से TRACTOR हैं? TRACTOR भी काफ़ी सारे अवेलेबल हुए हैं। और एक ये क्या चीज़ है? ये TRACTOR है, इसमें हाँ पीछे अटैच करने की ऑप्शन भी आ रही है और POWER भी इसकी सेवेंटी फाइव HORSE POWER है। तो ये क्या है ना, ये नॉर्मल वाला TRACTOR नहीं है, ये छोटा TRACTOR है और ये सीएनजी से चलता है। ये इसे पेट्रोल डीजल नहीं चाहिए, ये सीएनजी वाला TRACTOR है। तो इसके लिए सीएनजी का भी देखना पड़ेगा, सीएनजी कहाँ मिलेगी। और ये कॉस्टली है, ये फिफ्टी सेवन थाउजेंड का है, तो इसको अभी परचेज़ नहीं कर रहे, इसको बाद में परचेज़ करेंगे। अभी एक काम का TRACTOR परचेज़ कर लेते हैं। काम का TRACTOR वैसे इधर ये वाले, एक ये भी ठीक है, ये भी ओपन TRACTOR है, ये भी अच्छा है। इसकी POWER कितनी है? ये तो हंड्रेड HORSE POWER का है वैसे, ये भी ठीक है। इसमें पीछे अटैच करने की ऑप्शन है उस वाले ट्रेलर को। हाँ अटैच तो हाँ ये ना यहाँ पे है इसमें अटैच करने की ऑप्शन। तो इसमें इंजन की ऑप्शन तो नहीं है, बस टायर की ऑप्शन है, स्टैंडर्ड है, वाइड है, बस पीछे वाला टायर चेंज हो रहा है, आगे वाला भी नहीं चेंज हो रहा, आगे वाला सेम ही है। स्टैंडर्ड पे ये पीछे वाला पतला है और वाइड पे थोड़ा सा मोटा हो गया। तो इस वाले TRACTOR को देख लेता हूँ, ये भी सस्ता ही है या फिर नहीं। एक काम करता हूँ, पहले और ऑप्शंस देख लेते हैं, और ऑप्शंस हैं क्या नहीं, इनको फिर बाद में परचेस करेंगे। एक मीडियम साइज़ का ले लेते हैं TRACTOR, थोड़ा पावरफुल TRACTOR चाहिए, वो ट्रेलर बड़ा है क्योंकि ऐसे ट्राई करके फ़ायदा ही नहीं है। मुझे पता है कि उस वाले TROLLEY में बड़े वाला TRACTOR चाहिए होगा। एक तो इन सब TRACTORS की लुक ना देखने में बिल्कुल सेम है। ये 175 HORSE POWER का है और ये 99,500 यूरो का है और ये वाला 190 है, ये 175 है और इसमें क्या है, ये one lakh eight thousand five hundred का है, तो थोड़ा सा कॉस्टली है। और ये भी 190 है, ये तो काफ़ी कॉस्टली हो गया, यहाँ से तो काफ़ी ज़्यादा बजट बढ़ जाता है, इतना महंगा नहीं जाते। ये ninety nine thousand five hundred वाला ले लेते हैं, इसकी POWER ठीक है। और इसमें फ्रंट लोडर का सेटअप लगा लेते हैं। तो फ्रंट लोडर अटैच करने पे ये पड़ रहा है वन लाख थ्री थाउजेंड का, और मैं इसमें अगर स्टैंडर्ड टायर लगाऊँ और फ्रंट लोडर भी ना लगाऊँ भी तो ninety nine thousand five hundred का पड़ रहा है। ठीक है, इतना ही ले लेते हैं, बाद में अटैचमेंट तो मैं लगा सकता हूँ कस्टमाइज़ करा के। तो इसको ये बाई कर लिया। अब इस TROLLEY को पहुँचाऊँ ज़रा वहाँ पे HARVESTER के पास, HARVESTER का काम रुका पड़ा है। ये रहा TRACTOR. तो ये TRACTOR मैंने पहले एक बार लीज पे लिया था, मेरे को पता है इस TRACTOR का कि ये काफ़ी सही परफॉर्म करता है। हाँ, इस पर अटैच होने की ऑप्शन आ गई। बाकी अभी तो इस TROLLEY को जो है खींच पा रहा है, बाकी पता चल जाएगा जब इसमें पूरा लोड पीछे भरेंगे TROLLEY में, जितने भी पटैटो HARVEST होंगे सारे इस TROLLEY के अंदर ही आने वाले हैं, क्योंकि इस TROLLEY की कैपेसिटी तो अच्छी खासी है। ये HARVESTER जब चार बार फुल हो जाएगा तब जाके TROLLEY फुल होएगी।
और इस HARVESTER का पता ही चल रहा किधर से अनलोड होगा। वैसे इधर की साइड मेरे को लग रहा है, इधर की साइड से थोड़ा सा इसने पिक कर रखा है तो यहाँ बिल्कुल मिला के लगाते हैं। TROLLEY को तो पता चल जाएगा। ये वर्कर यहाँ पे अनलोड कर देगा, अगर इस साइड से अनलोड हो रहा होगा। और बिल्कुल अटैच तो कर दी। कर भाई अनलोड कर। इधर से नहीं होगा क्या अनलोड? किधर से होगा अनलोड? एक मिनट मैं ही देखता हूँ कंट्रोल उसका लेके। ला मुझे कंट्रोल दे, मैं देखता हूँ। नहीं, ये इस साइड से होगा अनलोड। मैंने दूसरी साइड TROLLY लगा दी, गलत साइड लगाई है। वर्कर को थोड़ा सा असाइन कर देता हूँ और उसके बाद मैं वो वाला TRACTOR संभाल लेता हूँ। ये इधर से फिर अनलोड कर देगा इसको। अबे रुक जा, अनलोड तो करने दे। अरे थोड़ा सा आए कर रहा हुआ, वो थोड़ा से पटैटो नीचे गिर गए थे तो इतनी इसको जगह मिल गई, वो इतने में HARVEST करने लग गया। अब रुक जाएगा। हाँ करने दे भाई, खाली करने दे पहले इसको, बिल्कुल अटैच करके लगाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे खाली हो जाएगा इधर की साइड से। अब बस, हाँ कर अनलोड। हाँ आ गया, ठीक है। अब अनलोड कर इसको फटाफट। हो गया सारा अनलोड। बस इसको हटा के अभी TRACTOR को यहीं पार्क कर देते हैं, क्योंकि अभी तो यहाँ से KHET से काफ़ी सारा निकलने वाला है और पटैटो मेरे को लग रहा है काफ़ी सारा निकलेगा। ये दो लाइन ही अभी इसने HARVEST किया और इसमें जो है दस हज़ार लीटर के आसपास निकल गया और अभी से लोड पड़ने लग गया इस TRACTOR पे। तो इस TRACTOR को मैं यहीं पार्क कर देता हूँ, क्योंकि अभी तो काफ़ी सारे पटैटो और निकलेंगे और तो इतने इसको यहाँ रहने देते हैं। बाकी जो काम करना था मेन, उस काम पे चलते हैं। उस काम में देर हो ही जा रही है। वो काम करना था मुझे एक KHET देख के आने थे और पहले KHET देखने चलते हैं सामने। सामने मेरे को एक लोकेशन पता है, वहाँ पे देख के आते हैं KHET. तो वो लोकेशन है वहाँ पे जहाँ पे वो ग्रेन मिल है, जिस पे मैं स्टार्टिंग में जो है गेहूँ वगैरह बेचने जाता था। वहाँ पे काफ़ी सही लोकेशन है, मतलब वहाँ पे व्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा है। और उधर देख लेते हैं, बट उधर क्या है ना, उधर अभी काफ़ी ज़्यादा दूर पड़ेगा, तो देख के आ जाते हैं कोई सा KHET वहाँ पे सही लगता है। और बाकी बाद में ये होगा कि बाद में मैं सोच रहा हूँ कि FARM भी मैं वहीं पे बना लूँगा, क्योंकि वहाँ माउंटेन का थोड़ा सा एरिया है। बाकी मैं दिखाता हूँ मैं कौन से एरिया की बात कर रहा हूँ अभी। तो ये वाला एरिया है वो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, और ये वाले KHET है यहाँ पे। वहाँ पे सामने मेरे को एक घर दिख रहा है, उधर जाके देख लेते हैं क्या है वो। यहीं से निकालता हूँ इस तरह से, क्योंकि रास्ता, हाँ रास्ता है यहाँ से। तो ये वाला घर अगर सही हुआ और ये बिक रहा होगा तो इस वाले घर को ले लेंगे। है तो घर ही किसी का। आ, देखते हैं उतर के क्या है ये। आ, ये क्या है, इधर से गेट तो बंद है और ये इधर से अंदर कुछ दिख रहा है, अंदर खाली है, इधर भी खाली है। और ये क्या चीज़ है, ये इधर स्टोरेज स्टोरेज का है, ये शायद किसी का FARM ही लग रहा है मेरे को ना, पुराना FARM रहा होगा किसी का, लग तो ऐसे ही रहा है। बाकी यहाँ पे इसमें बाय करने की ऑप्शन तो मेरे को कहीं नहीं दिख रही, नहीं बाय करने की ऑप्शन इधर तो नहीं है। पर यहाँ से व्यू काफ़ी अच्छा खासा दिख रहा है। ये सामने अपनी गाड़ी खड़ी हुई है और वहाँ दूर दूर तक सारे जो है KHET ही हैं। वो सामने वहाँ पे ग्रेन मिल है जिसमें मैंने गेहूँ वगैरह स्टार्टिंग में सेल किए थे। और ये जो बलून्स उड़ते रहते हैं, बार बार दिखते रहते हैं, वो यहाँ पे उड़ रहे हैं। वो एक वो रहा सामने। और यहाँ से अपना FARM एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा दूर है। अपना FARM इधर से दिख जाएगा, यहाँ से अगर देखेंगे तो।
यहाँ से नहीं दिख रहा, यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा दूर है, यहाँ बीच में लेक आती है और उस लेक के उस साइड है अपना FARM वहाँ पे। तो इधर के खेत परचेस करने में इशू ये रहेगा कि इधर के खेतों पे काम करने के लिए मुझे या तो अलग से सारे TRACTOR वगैरह परचेस करने पड़ेंगे या फिर मेरे को उन्हें यहाँ लाना पड़ेगा, जिसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। और यहाँ पे फ़ायदा तब है कि जब यहाँ पे काफ़ी सारे खेत परचेज कर लूँ, तब तो ये है कि मैं यहाँ पे एक FARM हाउस भी बना लूँगा और यहाँ के लिए अलग से TRACTOR मशीन वगैरह परचेज कर लूँगा। फिलहाल यहाँ का प्लान छोड़ देते हैं, फिलहाल चलते हैं और अपने FARM के पास देखते हैं, वहाँ पे भी काफ़ी सारे खेत हैं जो मैं परचेज कर सकता हूँ। तो अभी तो यहाँ से उधर की साइड चल लेते हैं क्योंकि ये वाला एरिया काफ़ी ज़्यादा दूर है, इधर का प्लान बाद में बनाएंगे। तो ये रहा अपना FARM और इधर इस वाले ब्रिज से इस साइड कोई खेत मिल जाए, सामने में वो काफ़ी अच्छे खासे खेत दिख रहे हैं। इधर एक राइट साइड में, राइट साइड वाला तो थोड़ा छोटा है, ये लेफ्ट वाला थोड़ा बड़ा है, और एक वो रेलवे लाइन के उस साइड तो अपना ही दिख रहा है वो, क्योंकि काफ़ी बड़ा FIELD है वहाँ पे, तो एक FIELD ही है अपना। नहीं वो वैसे दूसरे वाला FIELD होगा क्योंकि ये बीच में रिवर है, रिवर के लेफ्ट में है अपना FIELD, वो सामने राइट में। और इस वाले को देख लूँ, ये वाला भी सही लग रहा है, ये भी काफ़ी बड़ा है। इसी वाले का रेट देख लेते हैं, इसका रेट कितना है। तो इसका नंबर है थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स का देख लेते हैं थर्टी सिक्स का क्या प्राइस है। थर्टी सिक्स है ये वाला और थर्टी सिक्स का प्राइस है six lakh five thousand euro. ऐसा क्या है इस खेत में, ये तो काफ़ी ज़्यादा महंगा है, इतना तो भी बैलेंस भी नहीं है। और इसके अलावा थर्टी फाइव नंबर का और एक ये जो सामने दिख रहा है फोर्टी सेवन नंबर का, फोर्टी एट तो अपना है, ये बीच में रिवर है। तो इधर की साइड आने के लिए तो मेरे को ये लंबा रास्ता लेना पड़ेगा, ये वाला खेत तो ज़्यादा दूर हो जाएगा। और ये भी फाइव लाख फिफ्टी एट का, ये रिवर के इस साइड वाला जो मेरे FARM की साइड है तो मैंने काफ़ी सस्ते में लिए थे, ये इधर की साइड वालों का रेट कुछ ज़्यादा ही चल रहा है। तो एक काम करते हैं, फोर्टी थ्री नंबर का भी तो है, ये बिल्कुल शॉप के साथ में है, जो SHOWROOM है जहाँ से मैं व्हीकल्स परचेज करता हूँ वहाँ पे। और ये जो थर्टी सेवन नंबर वाला खेत है इसमें अभी अपना HARVESTER काम कर रहा है, तो ये बिल्कुल पास में हो जाएगा यहाँ FARM से। और ये कितना है, four lakh sixty five thousand euro. तो अगर मैं इसको ले लूँगा तो बहुत कम बैलेंस बचेगा। कर लेते हैं परचेज, क्योंकि अभी ये पोटैटो तो HARVEST हो ही रहे हैं, इनसे आ जाएगा प्रॉफिट। और अभी कोई ऐसा खर्चा भी नहीं है, पोटैटो HARVEST होंगे वो सेल होंगे, और प्लस जो है अपनी शुगर वाली मिल्स भी चल रही है वहाँ से प्रॉफिट आ रहा है, ग्रीन हाउस भी चल रहे हैं, बाय कर लेते हैं इसको four lakh sixty five thousand का। ठीक है, ये बाय कर लिया। एक और लैंड आ गया, फोर्टी थ्री नंबर बाय किया। अब एक बार चल के देखते हैं फोर्टी थ्री नंबर को ये खेत है कैसा। तो अभी इस वाले खेत को तो बाद में परचेस करेंगे, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है। वो वाला खेत सामने है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो सामने थर्टी सेवन नंबर तो है ही, और वो सामने जो दिख रहा है वो वाला है, ये वाला है बिल्कुल SHOWROOM के साथ में। और अभी तो इस खेत में हालत बिल्कुल ख़राब हो रखी है, मतलब ये जो क्रॉप है ये ख़राब हुई है, ये भी सारी साफ़ करनी पड़ेगी। और इस खेत का ऊपर से व्यू देखो एक बार, दिख कैसा रहा है ये। हाँ ये वाला तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, नए वाला खेत तो इस वाले खेत से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और अब सही भी है। एक खेत यहाँ हो गया, एक ये हो गया और एक उधर हो गया, तो सारे लाइन से ही हो गया, काम करने में भी आसानी रहेगी। और एक और फ़ायदा रहेगा यहाँ पे कि यहाँ पे ये SHOWROOM साथ में ही है, कुछ मेरे को मशीनरी लेनी होगी रेंट पे, मैं यहाँ से लूँगा, यहाँ काम करूँगा और यहाँ वापस कर दूँगा, तो ज़्यादा दूर का इशू भी नहीं है। तो ये वाला खेत काफ़ी सही रहेगा इस मामले में। और ये एक TRACTOR तो अपना रह ही गया, इसको भी तो पहुँचाना है FARM पे, तो इस वाले TRACTOR को भी FARM पे पहुँचा ही देते हैं।
इस वाले TRACTOR की आवाज़ असली TRACTOR वाली, इसमें पूरी फीलिंग आ रही है TRACTOR वाली। बाकी सब में भी ठीक है बट ऐसी TRACTOR वाली फीलिंग नहीं आती। और इसकी स्पीड कितनी कम क्यों है? अभी तो छः पे ही पहुंचा है, इतना तो फोर्टी थ्री रहा है। क्या ऐसे चलने वाला है क्या ये? ये गियर मैनुअल है। ओ अच्छा, ये इशू है कि इसके मैनुअल गियर है, मेरे को गियर इसके चेंज करने पड़ रहे हैं, इसमें ऑटोमेटिक गियर नहीं आते, पुराना TRACTOR है ना। हाँ अब ये तो, तो TRACTOR काफ़ी तेज़ दौड़ रहा है। थोड़ा राइट साइड भाई, थोड़ा राइट साइड, इधर अपने आलू लगे हुए हैं, तो ये सही लग रहा है, अंदर से भी व्यू अच्छा खासा आ रहा है, हैंडलिंग वैंडलिंग भी अच्छी है। वैसे इस TRACTOR को मैनुअल गियर का चलाने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। अभी ये फर्स्ट गियर में है और ये यहाँ पे इसकी स्पीड मैक्सिमम है, इतने पटकी रहेगी। और जैसे ही मैंने गियर चेंज किया एकदम से तेज चलने लग गया। ये काफ़ी सही है, इसको चलाने में मज़ा आ रहा है। मैनुअल भी चलाने का अलग ही मज़ा है। बाकी सारे अपने TRACTOR ऑटोमेटिक हैं और वैसे मैं उनको भी मैनुअली चला सकता हूँ, मतलब उनके भी ऑटोमेटिक वाले गियर को बंद करके उसको भी मैनुअल कंट्रोल कर सकता हूँ। बट इसकी जो है आवाज़ भी नॉर्मल TRACTOR वाली है तो अलग ही इसमें बात आ रही है। तो ये TRACTOR में बंद कितनी देर में होगा? काफ़ी देर में जाके बंद हुआ है। <laughs> मेरे उतरने के इतनी देर बाद जाके बंद हुआ है। अभी फ़िलहाल गाड़ी को तो ले आऊँ, मैं अपनी गाड़ी को वहाँ छोड़ आया, गाड़ी को लेके आता हूँ फटाफट से। तो ये गाड़ी भी अपनी ले आया हूँ। और वैसे अभी जो है इधर की साइड अपने FARM पे इतना ऊंचा नीचा हो रखा है कि ये परफेक्ट जगह बन रखी है ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी चेक करने की किसी गाड़ी की। जैसे अभी ये हवा में है, आ, ये देखो कितना ऊंचा नीचा है यहाँ पे, एक टायर वाला हवा में चला गया। तो यहाँ पे ऑफ रोडिंग के लिए अपने आप ही बन गया। <laughs> वैसे मैंने कुछ किया नहीं है। इस गाड़ी को भी मैं अंदर ही पहुँचाता हूँ बाकी गाड़ियों के साथ में, और इधर से ये वाला रास्ता ले लेते हैं, इस वाले रास्ते से चलते हैं। वैसे अपना जो है काम है FARM को जो एक्सपेंड करने वाला वो भी सही चल रहा है। और राइट साइड में मैंने काफ़ी कुछ प्लान कर रखा है और वो अभी जल्दी रेडी होने वाला है। बाकी तब मैं दिखाऊंगा कि मैंने राइट साइड में क्या बनाया है। बाकी इस गाड़ी को करते हैं अंदर, और ये गाड़ी इसकी विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है मेरे को और गाड़ियों से, तो इस गाड़ी को यहाँ पे पार्क करते हैं अपनी नई गाड़ियों के साथ में। और ये सारी परचेज़ की हुई गाड़ी है तो अब ये परमानेंट अपने पास ही रहने वाली है, इनको अब कोई वापस भेजने की या सेल करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। बस यहाँ पे ठीक है। तो ये अपनी तीनों नई परचेज़ की हुई गाड़ियाँ यहाँ पे आ चुकी हैं। और इधर अपना पिकअप ट्रक है जो मुझे शुरू में मिला था गेम में ही, और ये मैंने परचेज़ की थी, तो टॉय कार है तो काफ़ी ज़्यादा सस्ती है। और बाकी मैंने TRACTOR भी परचेज़ कर लिया क्योंकि लास्ट वीडियो में कमेंट आई थी कि गाड़ियों से पहले TRACTOR परचेज़ करने के लिए, वो कमेंट काफ़ी सही लगी मुझे, क्योंकि जो है TRACTOR से ही मेनली काम होना है, खेती बाड़ी TRACTOR से ही होना है, गाड़ी से थोड़ा होनी है। बट गाड़ी तो ये है कि ट्रेलर वगैरह में मैं यूज़ कर सकता हूँ और बाकी इधर उधर जाने के लिए, तो इसलिए मैंने जो है आज TRACTOR परचेज़ किए और गाड़ी सिर्फ एक ही परचेज़ करी। आज मेरे पास बैलेंस अच्छा खासा था, बट मैंने सोचा कि पहले अपनी जो FARMING वाला बिजनेस है उसको और ग्रो कर लेते हैं, KHET वगैरह परचेज कर लेते हैं, गाड़ियाँ तो आती रहेंगी और गाड़ी में एक एक करके परचेज करता रहूँगा। बाकी आज के लिए फिर इस वीडियो में इतने। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।